आखिरकार हम लोगों ने बत्तख का बच्चा पकड़ ही लिया। इधर बत्तख की मम्मी बहुत ज्यादा परेशान है, वो गाड़ी का पीछा कर रही है। हर्ष, गाड़ी और तेज चलाओ वरना बत्तख की मम्मी हम लोगों को नहीं छोड़ेगी। अरे तुम लोग क्यों बत्तख के बच्चे को परेशान कर रहे हो, उसे छोड़ दो। देखो उसकी मम्मी कितनी परेशान है। इधर बत्तख माँ गीता के पास जाने लगती है। परेशान मत हो बत्तख माँ, वो तुम्हारे बच्चे को कुछ भी नहीं करेंगे। बच्चे तुम्हारे बच्चे से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, इसलिए वो सब थोड़ी देर खेलना चाहते हैं। अच्छा तुम चिंता मत करो, वो सब कुछ ही देर में यहाँ पर आ जाएंगे। मायरा वो देखो, वो तो तुम्हारी नानी माँ है ना? नानी माँ, आप यहाँ पर क्या बना रही है? अरे मायरा, मैं यहाँ पर गोबर से उपले बनाने जा रही हूँ। पर तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो, कहीं जा रहे हो क्या?
नानी माँ, हम लोग पार्क में जा रहे हैं घूमने।
हाँ नानी माँ, हम लोग पार्क जा रहे हैं, लेकिन जल्दी आ जाएंगे।
अरे लेकिन तुम लोग बत्तख के बच्चे को क्यों पकड़े हुए हो, उन्हें तो छोड़ दो, उसकी मम्मी उसे ढूंढ रही होगी।
मायरा, दादाजी सही कह रहे हैं, सारे बच्चे को छोड़ दो। हाँ मायरा, उसकी मम्मी बहुत रो रही थी, जल्दी से छोड़ दो उसे। हाँ हाँ मायरा, हर्ष जल्दी से छोड़ दो। चले जाओ अपने मम्मी के पास, वैसे भी बहुत देर हो गई है। जाओ, मैंने तुम्हें छोड़ दिया, अब कभी भी तंग नहीं करूंगी।
मायरा जल्दी से गाड़ी में आकर बैठो, वरना गाड़ी स्टार्ट कर दूंगा।
ठीक है ठीक है भैया, मैं अभी आती हूँ। इधर बत्तख के बच्चे बहुत शोर करने लगते हैं। बच्चे की आवाज़ सुनकर उसकी मम्मी आ जाती है
और वो अपने बच्चे को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और खुशी से चूमने लगती है।
फिर अपने बच्चों को पीठ पर बैठाकर तालाब की ओर जाने लगती है। इधर मंगरू गोबर को अच्छी तरह से मिला रहा है। मंगरू, अब गोबर में भूसा मिलाना होगा।
ठीक है मालकिन, मैं इसमें भूसा मिला देता हूँ। अब इसमें थोड़ा पानी डालकर मिला लेता हूँ। वहाँ पर बाल्टी में पानी है, वहीं लेकर आता हूँ।
तभी मंगरू पानी लेकर आता है और गोबर में डालने लगता है।
अरे ये बाल्टी कितना भारी है, अच्छा थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल देता हूँ। आज मैं भी उपले बनाऊंगा, ठंडी के मौसम में ये बहुत ही काम देते हैं।
मालकिन, मैंने गोबर को अच्छी तरह से मिला दिया है, अब ये उपले बनने के लिए तैयार है।
मंगरू, तुम्हारा काम हो गया है, अब तुम घर जा सकते हो, मैं उपले बना दूंगी।
ठीक है मालकिन, अब मैं घर जा रहा हूँ।
इधर गीता घर साफ कर रही है। मैं जल्दी जल्दी सारे घर को साफ कर देती हूँ। खाना आज मुझे ही बनाना होगा क्योंकि राधा मौसी ससुराल चली गई है। चलो मैंने घर की साफ सफाई कर ली है। अरे इतने सारे कचरे जमा हो गए थे घर में। अच्छा अब इसे कूड़ेदान में फेंक कर आती हूँ। अब झाड़ू को वहाँ रख देती हूँ। चलो हो गया। अरे मायरा हर्ष को गए हुए बहुत देर हो गई है, पता नहीं कहाँ रह गए सभी। अरे आज किस चीज़ की सब्जी बनाऊं, आलू दम बना दूं या करी चावल बना लूं? इधर कार्तिक गाय लेकर आ रहा है। हर्ष मायरा कहाँ हो तुम दोनों? <laughs> अरे पता नहीं कहाँ चले गए सभी के सभी, कोई दिखाई नहीं दे रहा है।
गीता कहाँ हो, देखो मैं क्या लाया हूँ। अरे सभी के सभी कहाँ चले गए हैं? लगता है सभी बगल वाली आंटी के यहाँ गए हैं। अरे गैया शांत हो जाओ।
अरे मेरे घर से गाय की आवाज़ आ रही है, अच्छा अभी जाकर देखती हूँ। अरे कार्तिक जी आप कब आए? और ये इतनी प्यारी गाय किसकी है?
गीता अब ये गाय हमारी है।
पहले ये तो बताइए आप इसे कहाँ से लेकर आए हैं? और इसे तो बहुत ज़्यादा चोट लगी हुई है, इसके तो एक सींग भी नहीं है।
वो गीता, जब मैं आ रहा था तो देखा जंगल में ये गैया भटक रही थी और बहुत जोर जोर से चिल्ला रही थी, इसलिए मैं यहाँ लेकर आ गया। अब इसे हम लोग पालेंगे।
ये तो आपने बहुत अच्छा काम किया है। रुको गैया, अभी मैं तुम्हारे लिए घास लेकर आती हूँ। इधर मीना बहुत सारे उपले बना ली है। अरे थोड़े और उपले बनाने बाकी है। अच्छा जल्दी जल्दी बनाती हूँ वरना बहुत देर हो जाएगी।
मैं अकेले उपले बनाते बनाते काफ़ी थक गई हूँ। काश यहाँ पर राधा होती तो मेरी मदद ज़रूर करती। गीता को तो उपले बनाने आते ही नहीं है, इसलिए मैंने गीता को नहीं कहा उपले बनाने के लिए। अच्छा मैं ही किसी तरह बना लेती हूँ।
इसे सूखने में भी काफ़ी दिन लग जाएंगे। अच्छा कोई बात नहीं। इधर सारे बच्चे पार्क घूमकर आ गए हैं। ये कितना अच्छा लगा पार्क में। ये पार्क में कितने बड़े-बड़े झूले थे ना, बहुत ही अच्छा लगा झूले पर झूलकर। मायरा अब हम लोग घर जा रहे हैं, बहुत मस्ती कर लिए आज तो।
हाँ नैन्सी, चलो घर चलते हैं, मम्मी इंतजार कर रही होगी। बाय मायरा हर्ष, अब हम लोग कल मिलते हैं। बाय नैन्सी, अपना ख्याल रखना। अच्छा रवि, कल भी घूमने जाना है, इसलिए टाइम से आ जाना। हाँ हर्ष, कल जरूर आऊँगा, अपना ख्याल रखना। अरे तुम लोग आ गए पार्क से घूमकर। अच्छा अब आ ही गए हो तो जल्दी से घर चले जाओ। नहीं नानी माँ, मैं अभी घर नहीं जाऊंगी, मुझे भी उपले बनाना है। चलिए भैया, पहले गाड़ी से उतर जाते हैं। जल्दी जाती हूँ नानी के पास और उपले बनाने में मदद कर देती हूँ। नानी माँ जल्दी बताइए ना, उपले कैसे बनाया जाता है? इस गोबर में मिट्टी मिलाया जाता है क्या नानी माँ? देखो मायरा, इसे ऐसे ऐसे किया जाता है तभी जाकर उपले बनते हैं। अरे हर्ष, ये उपले तो पहले से ही बने हुए हैं, इसे ऐसे नहीं बनाया जाता है। <laughs> फिर नानी माँ कैसे बनाया जाता है? अरे मायरा, पहले उसे नीचे रखो, वो अभी गीला है, टूट जाएगा। नानी माँ पहले मुझे उपले बनाना सिखाइए, वरना ये सारे उपले तोड़ दूंगी। <laughs> आज छोड़ो मायरा, कल भी मुझे उपले बनाने हैं तो कल ही सिखा दूंगी। चलो आज घर चलते हैं। वैसे भी सारे गोबर खत्म हो गए हैं, अब यहाँ पर रुकने से कोई फायदा नहीं है। चलो मायरा हर्ष। ठीक है नानी माँ, लेकिन कल तो मैं पक्का सीख कर ही रहूँगी। अच्छा भैया, अब चलिए घर चलते हैं। आप गाड़ी लेकर आ जाइए, मैं नानी माँ के साथ चली जाती हूँ।
अरे अरे मायरा रुक जाओ, मुझे अकेले छोड़कर मत जाओ। चलो तुम भी गाड़ी में आ जाओ मायरा।
नहीं भैया।
अच्छा ठीक है, अब मैं अपना गाड़ी ले लेता हूँ। अरे इस कार को क्या हो गया, लगता है ये खराब हो गया है।
अरे नहीं, ये तो चलने लगा। मम्मी उपले नहीं बने क्या? चलिए मैंने तो खाना भी बना दिया है। अरे गीता, पहले मैं नहाऊंगी, उसके बाद ही खाना खाऊंगी। तुमने पानी गर्म किया है कि नहीं? हाँ मम्मी, मैंने पानी भी गर्म कर दिया है, अब जल्दी से चलकर नहा लीजिए। ठीक है गीता, चलो चलो मायरा हर्ष। लेकिन मम्मी आप इस उपले को यहीं पर छोड़ देंगी क्या? हाँ हाँ गीता। मम्मी इस उपले को यहाँ पर मत छोड़िए, वरना ये चोरी हो जाएंगे, फिर तो आपकी सारी मेहनत बर्बाद हो जाएगी। ठीक है गीता, चलो इसे घर ले चलते हैं, वहीं पर कहीं साइड में रख देंगे।
दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नई कहानी के साथ। Bye bye, thanks for watching this video.